हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम, जय श्री राम, हर हर महादेव। तो चलिए, मेरे पास आज महादेव जी का ये rudraksha है, मेरे पास हाथ में देख रहे हैं rudraksha जो ये 108 है। तो आप लोग देख सकते हैं ओरिजिनल और डुप्लीकेट कैसे पहचान हम कर सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं पूरा इसमें। तो 108 ये माला जो है ये, तो आप लोग हम दिखाते हैं इसको क्या इसमें सच्चाई है, क्या मतलब ओरिजिनल और डुप्लीकेट के क्या पहचान है। तो आज इसको हम पता करते हैं। अगर अभी पानी में हम डाले नहीं, पानी है ये डिब्बों में पानी भरा हुआ, इसमें हम डालेंगे तो डूब जाएगा तो ओरिजिनल है, अगर ये छपिल जाएगा तो नकली है, डूब जाएगा तो ओरिजिनल है, छपिल जाएगा तो नकली है। तो अभी हम आप लोग के सामने में अभी डालते हैं, अभी डाले नहीं है, चेक करते हैं। देखिए, तो अभी हम चेक करते हैं, हम चेंज उंज नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल सामने कैमरा है, ऑन कैमरा में अभी हम चेक करते हैं ओरिजिनल है कि नकली है कि क्या है, पर मुझे पता नहीं। अब इसको पता एक ही उपाय है। और आप लोग अभी ओरिजिनल और नकली की पहचान क्या आप लोग बताते हैं तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा अपना राय, या ओरिजिनल है या नकली है। सो तो इसको भी हम पानी में डालेंगे, अगर डूब जाएगा तो ओरिजिनल है मेरे कहने से। मुझे उतना भी नहीं ज्ञान है कि क्या ओरिजिनल और डुप्लीकेट में क्या पहचान किया जाता है, क्या होता है, पर मैं ये जानता हूँ कि अगर पानी में डूब जाएगा तो ओरिजिनल है और छपिल जाएगा तो डुप्लीकेट है। तो चलिए अभी इसको हम डालते हैं। तो हर हर महादेव। चलिए छोड़ दिए पानी में, देखिए भाई पानी में छोड़ दिए। अब क्या हो गया इसको देखिए, पानी बूंद बूंद कर रहा है, देखिए पानी उसमें अभी भर रहा है पूरा जो माला है। तो आप लोग देख सकते हैं इसमें कलर अभी डाला हुआ था जो बनाए थे वो भाई लोग बनाते हैं, तो इसमें कलर मार देते हैं जो दिखे थोड़ा बढ़िया। तभी पानी का बूंद बूंद निकल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो माला डूब गया, छपला नहीं है, जैसे बहुत माला होता है कि छपिल जाता है, तो ये डूब गया है। तो आ-, आप लोग प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। जैसे कहने के मतलब है मेरा कि अगर पानी में डूब जाता है तो ओरिजिनल माना जाता है, और पानी में अगर छपिल रहता है, छपिल जाता है तो उसको डुप्लीकेट माना जाता है। तो अभी मेरे पास ये माला है, एक माला तो अभी हम पहन रखा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं इसका जो कलर वलर है वो पूरा तरीके से मतलब छूट रहा है, निकल रहा है, पानी को मतलब रंग बदल दिया है, बदल दिया है, उतना बदला नहीं है फिर भी मतलब बदल दिया है। उससे अभी रंग हम निकालेंगे डुबा के तो उससे सारा रंग जो भी है ये पानी फेंकेंगे नहीं, पानी जहाँ भी है अपने घर में हम काम करेंगे, अपने गाड़ी के अंदर में छिटा उटा मारेंगे और जहाँ तक पी भी लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं <clears throat> ये पानी बढ़िया पानी है, कोई फ्रेश मतलब गंदा पानी नहीं है, फ्रेश पानी है बिल्कुल। तो आप लोग देख सकते हैं ये rudraksha mala का क्या है, इसका जो कलर वलर है, कलर के वजह से देख रहे हैं हल्का हल्का कलर छूट रहा है। जो कलर इसमें डाला गया है, जो कलर डालते हैं बेचने के लिए, जो बेचने वाले भाई बेचते हैं, नेपाल से ये माला मिलता है मुझे, और नेपाली भाई लोग से खरीदे हैं हम, मतलब खरीदे हैं हम नेपाली भाई लोग से। तो आप लोग देख सकते हैं इसका भी अभी तक छेपला नहीं है, हम डाले हैं अभी पानी में, पानी में है ये नहीं कि पानी नहीं, बुनबुनिया देखिए इसमें बुनबुनी छोड़ रहा है, मतलब फूकना जो फूलने के लिए पानी का हवा जो एयर निकल रहा है, वो एयर निकल रहा है पानी से। तो आप लोग देख सकते हैं ये नहीं कि पानी नहीं है उसमें, पानी है भरा हुआ पूरा पानी है। और उसका कलर अभी देख रहे हैं कैसे कैसे कलर अभी छूट रहा है, पानी पे कैसे कैसे असर कर रहा है कलर इसका। तो कौन सा कलर है आप लोग देख सकते हैं, पानी पे अभी असर पड़ रहा है पूरा कलर का। और <clears throat> कमेंट में ज़रूर लिखिए जो महादेव के भक्त हैं, प्लीज़ आप लोग हर हर महादेव ज़रूर लिखे कमेंट में। तो आप लोग को दिखाते हैं 108 mala के ये आज हम क्या है ओरिजिनल और डुप्लीकेट के पहचान। तो आप लोग प्लीज़, मुझे तो जितना जानकारी हम बता चुके हैं, और आप लोग को अगर जानकारी जो है प्लीज़ आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताइएगा। तो आप लोग चलिए अभी फिर इसको हम निकालते हैं, हाथ डुबा कर, हाथ डुबा के निकालते हैं इसको। क्या मतलब कुछ पानी पे अभी प्रभाव पड़ता है और फिर इसमें क्या लगता है, ये क्या बोलते हैं, कुछ ख़राब होता है ये माला की ऐसी रहता है इसको अभी। हर हर महादेव। चलिए हम निकालते हैं पानी से। देखिए मेरा पानी में हाथ इतना डूबा, देखिए पानी के क्या कर दिया भाई, पानी के देखिए पानी में क्या असर पड़ा, देखिए आप लोग देख सकते हैं पानी में क्या असर पड़ गया। पहले जल हम हाथ डुबाए नहीं थे तल पानी पूरा एकदम दिख रहा था, पूरा फ्रेश दिख रहा था, सफा दिख रहा था। पर अब इसमें हम पानी से निकालें तो पानी का असर आप लोग देख सकते हैं क्या है पानी का असर। तो ये अभी कलर का मतलब है, जो कलर इस पर लगा रखे हैं, डाल रखे हैं, तो कलर का असर है। तो ये कलर पूरा बढ़िया तरह से धोआ गया, मतलब छूट गया जो कलर है इसमें, फिर छोड़ दिए इसमें। तो आप लोग देख सकते हैं छोड़ दिए हैं पानी में। और फिर इसके बाद क्या होता है पता नहीं, देखते हैं कलर इसको कितना मतलब है कलर इसमें। तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं धीरे धीरे, आप लोग देख सकते हैं। तो इसको निकाल के फिर इसको बाद हम बाद में इसको सूखता है क्या, ये सूखने में कोई दिक्कत होता है इसमें, ओरिजिनल या डुप्लीकेट पहचान आप लोग प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। आप लोग देख सकते हैं ये कोई खेल बात नहीं है, चाहे कोई ये कोई मतलब जिसे बोलते हैं ना कोई फेंका हुआ बात नहीं है, चाहे कोई बोलने से कुछ नहीं है, ये बहुत मतलब एक चमत्कार है। तो जो इसको धारण करते हैं वही समझते हैं। बाकी आप लोग को अगर समझना है तो आप लोग गूगल में सर्च कर सकते हैं, चाहे किसी भी पंडित से या गुरु से या चाहे विद्वान आदमी से पता कर सकते हैं क्या इसमें लाभ है और क्या इसमें हानि है। इसको बहुत संभाल के पहनने पड़ता है और धारण करने पड़ता है, बहुत मतलब संभर के। एक जो मनुष्य आता है वो बहुत अपना इसको पहनने से बहुत <clears throat> चीज़ को उसको करने पड़ता है सामना की, जो मुझे दिक्कत नहीं हो, कभी भी परेशानी नहीं हो, ये चीज़ पहन के मुझे हानि नहीं हो। ये नहीं कि इसको पहन के कुछ भी हम कर सकते हैं, जो कुछ भी हम बोल सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, जो भी है ये माला अभी पूरा पानी पे असर पड़ गया, जो है कलर इसका। तो देख रहे हैं, इसको फिर छोड़ दिए। तो चलिए आप फिर से आप निकाल के हम रख लेते हैं। से हो गया, अब पानी गिर रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं जो इसका कलर है पूरा धुला गया बढ़िया तरीके से। आप इसको देखते हैं, चमक जो चमक था मतलब कलर का वो हट गया, अब इसका ओरिजिनल चमक आ गया है। आप लोग देख सकते हैं। तो ये मेरे कहने से ओरिजिनल माला है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। चैनल पे नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए प्लीज़ मेरे प्यारे दोस्तों। तो चलिए, और अपना राय ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय। हर हर महादेव, हर हर महादेव। चलिए।